Hey guys, welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे samanya gyan quiz पार्ट सिक्स। ये वीडियो स्पेशल बीडीओ, बीपीडीओ, समाज कल्याण अधिकारी, पटवारी, कनिष्ठ सहायक, बंदी रक्षक, उत्तराखंड पुलिस, उसके अलावा Uksssc का जो भी एग्जाम होने हैं या आने वाले टाइम में होंगे, उन सभी के लिए ये जो क्विज़ है काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस क्विज़ में आपको बीस महत्वपूर्ण एमसीक्यूज़ देखने को मिलेंगे जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़, आज का पहला क्वेश्चन है, माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो माइक्रो प्रोसेसर जो है चतुर्थ पीढ़ी का कंप्यूटर है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया का जो राष्ट्रीय खेल है वो है क्रिकेट, यानी ए ऑप्शन हमारा सही है। और एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, देखिए ये तो सभी को पता होगा कि क्रिकेट में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है, तो ग्यारह। अगला क्वेश्चन है, आज़ाद बचपन की ओर पुस्तक के लेखक हैं। बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है गाइज ये। तो आज़ाद बचपन की ओर पुस्तक के लेखक हैं कैलाश सत्यार्थी, यानी सी ऑप्शन हमारा सही है। देखिए कैलाश सत्यार्थी जो है एक भारतीय बाल अधिकार कार्यकर्ता और बाल श्रम के विरुद्ध पक्षधर हैं। इनको जो शांति का नोबेल पुरस्कार है, ठीक है, शांति का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। कब? दो हज़ार चौदह में, ठीक है। संयुक्त रूप से जो दिया गया था मलाला यूसुफजई, ठीक है, मलाला यूसुफजई जो हैं पाकिस्तान के, उनके साथ इनको संयुक्त रूप से शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया था दो हज़ार चौदह में। अगला क्वेश्चन है, भारत में स्पीड पोस्ट का प्रारंभ कब हुआ? Very very most important question है गाइज ये। भारत में स्पीड पोस्ट का प्रारंभ कब हुआ? तो भारत में स्पीड पोस्ट का जो आरंभ हुआ था ये हुआ था उन्नीस सौ छियासी में, यानी डी ऑप्शन हमारा सही है। देखिए अट्ठारह सौ चौवन में डाक विभाग, ठीक है, डाक विभाग की स्थापना हुई थी। अट्ठारह सौ चौवन की बात करें तो डाक विभाग की, सॉरी, डाक विभाग की जो है स्थापना हुई थी। उन्नीस सौ बहत्तर की बात करें तो पिन कोड जो प्रणाली है, पिन कोड, पिन कोड प्रणाली का प्रारंभ हुआ था, ठीक है। छिहत्तर की बात करें तो इस पहली बार प्रथम ऑप्टिकल, ठीक है, प्रथम ऑप्टिकल फाइबर प्रणाली की शुरुआत हुई थी। कहाँ पर? पुणे में। अगला क्वेश्चन है, इसरो उपग्रह केंद्र की स्थापना कब हुई? अब देखिए गाइस यहाँ पे अधिकतर बच्चे क्या गलती करेंगे, सीधा वो इसरो देखते हुए ही क्या टिक कर देंगे एकदम से उन्नीस सौ उनहत्तर। सबसे पहले गाइस यही टिक करेंगे वो लोग, ठीक है, क्योंकि इसरो देखते हुए क्या टिक करेंगे सबसे पहले उन्नीस सौ उनहत्तर, क्योंकि इसरो की स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई, हुई थी। लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है गाइस, वो क्वेश्चन देखो, इसरो उपग्रह केंद्र की स्थापना तो उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, यानी सी ऑप्शन हमारा सही है। ये भी कहाँ पर हुई थी? बंग बंगलुरु में, ठीक है। और बंगलुरु कहाँ, किस राज्य में पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है गाइस, ठीक है। अब बात कर लें देखिए इसरो की, खाली इसरो इसरो की बात कर लेते हैं, ठीक है। I S R O यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो इसकी स्थापना की बात करता है तो इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में, ठीक है। इसका भी जो मुख्यालय है वो भी कहाँ पर है गाइज? बंगलुरु कर्नाटक में। वर्तमान निदेशक पूछ सकता है कि वर्तमान में इसरो के निदेशक कौन हैं, तो के सिवन है। कौन है? के सिवन है गाइज। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शंघाई सहयोग संगठन का सदस्य नहीं है? तो गाइज ये है यूक्रेन नहीं है, ठीक है, यूक्रेन नहीं है। देखिए शंघाई सह, सहयोग संगठन की बात करें तो इसकी स्थापना 2001 में हुई थी। कब हुई थी इसकी स्थापना पूछ लेता है, 2001 में। सबसे महत्वपूर्ण बात, इसका मुख्यालय काफ़ी पूछता है कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका मुख्यालय है बीजिंग। और बीजिंग कहाँ की राजधानी है? चीन की। किसकी राजधानी है बीजिंग? चीन की राजधानी है। इसमें सदस्य देश पूछता है कि सही शंघाई सहयोग संगठन के कुल सदस्य देश कितने हैं, तो सदस्य देश हैं आठ। कितने हैं? आठ, ठीक है। अब मैं वो आठ जो सदस्य देश हैं उनको एक एक करके बता देता हूँ। देखिए एक तो ची एक तो चीन हो गया, ठीक है, चीन। दूसरा है भारत, ठीक है, इसमें रूस भी है गाइस, ठीक है, कजाकिस्तान भी है, उज्बेकिस्तान भी है, उनके अलावा किर्गिस्तान, पाकिस्तान, ठीक है, और तजाकिस्तान, तो आठ हैं ये टोटल। अगला क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा संविधान की आठवीं अनुसूची में उड़िया के स्थान पर ओडिया लिखा जाए, ठीक है, उड़िया के स्थान पर ये इस तरह से ओडिया जो है लिखा जाएगा। तो ये हुआ था छियानवेवां संविधान संशोधन 2011 में। देखिए आपको ये भी पता चल गया कौन सा संविधान संशोधन था और किस वर्ष ये पारित हुआ था, तो 2011 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, द वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक का प्रकाशन कब हुआ? अधिकतर बार गाइस इसके लेखक पूछे गए हैं, ठीक है, अधिकतर बार इसके लेखक पूछे गए हैं। तो इसके लेखक हैं एडम स्मिथ। कौन है? Adam Smith. तो इस पुस्तक का जो प्रकाशन हुआ था 1976 में हुआ था गाइस, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। और इस पुस्तक को, ठीक है, द वेल्थ ऑफ नेशंस पुस्तक को पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उद्गम माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, पट्टा प्रथा की शुरुआत किसने की? तो देखिए पट्टा प्रथा की जो शुरुआत की थी ये की थी शेरशाह ने, यानी ऑप्शन ए हमारा सही है। शेरशाह के बचपन का नाम पूछा जाता है गाइस, तो बचपन का नाम था इनका फरीद खां। क्या था इनके बचपन का नाम? फरीद खां। और ये सूर वंश से संबंधित हैं। पूछ सकता है किस वंश से संबंधित संबंध रखते हैं ये, तो सूर वंश से इनका संबंध था। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि शेरशाह का मकबरा, ठीक है, शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ये है सासाराम में। कहाँ पर है? सासाराम में। आप कमेंट करके बताइए सासाराम किस राज्य में स्थित है। उसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो यहाँ से आता है, डाक प्रथा की शुरुआत, ठीक है, डाक प्रथा या डाक प्रथा का प्रचलन शेरशाह, ठीक है, शेरशाह के द्वारा ही किया गया था। ये पॉइंट आप नोट कर लेना गाइज, ये पूछा जाता है कि किस शासक द्वारा डाक प्रथा का प्रचलन किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ किस वेद से संबंधित है? तो ऐतरेय ब्राह्मण जो है ये संबंध रखता है ऋग्वेद से, यानी ऑप्शन ए हमारा सही है। देखिए एक तो हो गया ऐतरेय ब्राह्मण और दूसरा है कोशितकी, ठीक है, कोशित कोशितकी ब्राह्मण ग्रंथ। ये दोनों ग्रंथ जो है ऋग्वेद से संबंध रखते हैं। एक आता है शतपथ ब्राह्मण, तो ये यजुर्वेद से रखता है। पूछ लेगा कि शतपथ, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है कि शतपथ ब्राह्मण ब्राह्मण ग्रंथ जो है उसका संबंध किस वेद से है, तो यजुर्वेद से है गाइस। अगला क्वेश्चन है, इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? Very very most important question है गाइस ये। तो इब्न बतूता जो है ये अरबी अरबी का अरबी का लेखक था गाइस, ठीक है। और इनकी जो यात्रा वृत्तांत है वो पूछा जाता है कि इनका यात्रा वृत्तांत क्या है, यात्रा वृत्तांत, ठीक है, यात्रा वृत्तांत का नाम क्या है, तो रहेला कहा जाता है उसको। क्या कहा जाता है? रहेला। तो इब्ने बतूता जो है ये आए थे मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में, ठीक है, तो ऑप्शन डी हमारा सही है। तो उसके अलावा बात करें चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में कौन आया था, तो फाहियान आया था, ठीक है, फाहियान ये पूछ रखा है, ये एक चीनी यात्री था। हर्षवर्धन के जो शासनकाल में आया था वो हुएन सॉन्ग आया था। कौन आया था? Hiuen Tsang. और चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में आया था मेघा स्थनीस। कौन आया था? मेघा स्थनीस। और इनकी एक फेमस पुस्तक है इंडिका, पूछी जाती है कि इंडिका किसकी पुस्तक है, तो मेघा स्थनीस की पुस्तक है। अगला क्वेश्चन है, मिट्टी से बने हल्का साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? ये क्वेश्चन भी गाइस इस तरह से देखिए, आपको पता है सिंधु सभ्यता से पूछे जाते हैं। तो मिट्टी से बने हल्का साक्ष्य जो मिले हैं ये मिले हैं मिले हैं बनमाली से, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। बनमाली जो पड़ता है ये हरियाणा में पड़ता है गाइस, ठीक है। उस राज्य का नाम भी हमको पता होना चाहिए, हरियाणा में। पूछ लेगा बनमाली किस नदी के किनारे है, तो रंगोई नदी, ठीक है, रंगोई नदी के किनारे है बनमाली, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपने यहाँ से याद रखा। उसके अलावा पूछ सकता है कि बनमाली के खोजकर्ता कौन थे या उत्खननकर्ता कौन उत्खननकर्ता कौन थे, तो रविंद्र सिंह बिष्ट थे। कौन थे? रविंद्र सिंह बिष्ट, ठीक है। इन्होंने जो खोज की थी वो कब की थी? 1974 में। डेट भी आपको याद रखनी है गाइज। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद है। Very very most important question, जो काफ़ी अगर सेंट्रल का आपने एग्जाम दे रखा होगा तो उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन ये पूछा जाता है। तो ये है असमक, यानी सी ऑप्शन हमारा सही है। असमक की राजधानी पूछता है तो आप या तो पोटली या ये ऑप्शन में नहीं मिलेगी तो आपको मिलेगा पोतन, ठीक है, पोटली या पोतन। पूछ लेगा असमक महाजनपद जो है ये किसी किस नदी क्षेत्र में पड़ता है, तो ये गोदावरी में है गाइस ये, ठीक है, ठीक है, गोदावरी नदी क्षेत्र में ये पड़ता है। उसके अलावा देखिए पांचाल की बात करें, इनमें से इनकी राजधानी इंपॉर्टेंट होती है। पांचाल की राजधानी जो है वो है कामपिल्य, ठीक है, पांचाल की राजधानी पूछता है कामपिल्य। गांधार के पूछता है तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है तक्षशिला, ठीक है, तक्षशिला। और काम्बोज की पूछता है तो हाटक। अगला क्वेश्चन है मिंड्रालिंग बौद्ध मठ, very very most important question है। मिंड्रालिंग बौद्ध मठ कहाँ स्थित है? तो गाइज ये स्थित है देहरादून में। कहाँ पर स्थित है ये? देहरादून में। तो Uksssc के लिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण मतलब क्वेश्चन है। उसके अलावा तबो गांव, इसकी बात करें तो तबो गांव में है टाबो मठ, ठीक है, टाबो मठ जो पूछा भी गया एग्जाम में, टाबो मठ कहाँ पर है? तो ताबो गांव जो एचपी में, हिमाचल प्रदेश में। लद्दाख में कौन सा मठ है? तो हेमिस मठ, ठीक है, पूछेगा कि हेमिस मठ कहाँ पर है, तो लद्दाख में। और लद्दाख कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर। गंगटोक का बहुत महत्वपूर्ण है रूमटेक, रूमटेक मठ, रूमटेक मठ कहाँ पर है? गंगटोक। और गंगटोक कहाँ पर है? सिक्किम। अगला क्वेश्चन है, किसने अहस्तक्षेप नीति अपनाई? तो अहस्तक्षेप नीति जो अपनाई थी ये अपनाई थी सर जॉन शोर ने, ठीक है। और इनका कार्यकाल पूछा जाता है किस कब से कब तक करा था इन्होंने, मतलब गवर्नर जनरल रहे थे ये सत्रह सौ तिरानवे से अट्ठानवे तक ये गवर्नर जनरल रहे थे। अगला क्वेश्चन है, सन्यासी विद्रोह का संबंध किस राज्य से है? तो सन्यासी विद्रोह का संबंध जो है ये है बिहार से, यानी ऑप्शन सी हमारा सही है। बिहार में जो शुरू हुआ था ये 1760 से 1800 ईस्वी के मध्य ये हुआ था। बिहार के साथ एक राज्य और आता है बंगाल, ठीक है, बंगाल। सबसे महत्वपूर्ण ये उत्तर प्रदेश का पूछा जाता है बहावी आंदोलन। बहावी आंदोलन कहाँ पे हुआ था? उत्तर प्रदेश में 1831 में, ठीक है। तमिलनाडु में भी हुआ था एक पोलीगारो, ठीक है, आदिवासियों के थे ये पोलीगारो विद्रोह हुआ था। कुछ विद्रोह हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। उसके अलावा ये चैरो विद्रोह, चैरो विद्रोह ये झारखंड में हुआ था। कब हुआ था इसकी डेट आप याद रखेंगे 1800 में। अगला क्वेश्चन है, तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? Very very most important question guys. तो तृतीय गोलमेज सम्मेलन जो हुआ था 17 नवंबर 1932 में हुआ था, यानी सी ऑप्शन हमारा सही है। देखिए तीनों गोलमेज सम्मेलन, पहला 12 नवंबर 1930, दूसरा वाला जो हुआ था 7 सितंबर 1931 और तीसरा वाला जो हुआ था 17 नवंबर 1932 में हुआ था। गांधी जी ने जो भाग लिया था वो दूसरे वाले में लिया था, ठीक है। गांधी जी ने जो भाग लिया था, या कांग्रेस की बात करें आप, तो कांग्रेस ने जो भाग लिया था वो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में लिया था। लेकिन तीनों गोलमेज सम्मेलनों की बात करें तो इसमें जो भाग लिया था एकमात्र भारतीय हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था गाइज। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, किस कांग्रेस अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था? Very very most important question है गाइज ये। तो ये था 22वां कांग्रेस अधिवेशन जो कब हुआ था गाइज? 1906 में हुआ था। कब हुआ था? 1906 में हुआ था गाइज ये। कब हुआ था? 1906 में। और कहाँ पर हुआ था ये? कलकत्ता में हुआ था। कहाँ पर हुआ था ये? कलकत्ता में। इसका अध्यक्ष थे दादा भाई नौरोजी। कौन थे इसके अध्यक्ष? दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष थे गाइज, ठीक है। तो पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था गाइज, ठीक है। उसके अलावा एक क्वेश्चन आता है कि किस अधिवेशन में, किस अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हुआ था? तो तेईसवां कांग्रेस अधिवेशन था। कौन सा था? तेईसवां कांग्रेस अधिवेशन जो 1907 में हुआ था, ठीक है। इसके अध्यक्ष थे रास बिहारी बोस जो सूरत में हुआ था गाइस। ये काफ़ी महत्वपूर्ण था। उसके अलावा एक क्वेश्चन आता है कि प्रथम बार जनगण मनगण जो है किस कांग्रेस अधिवेशन में गाया गया था? तो 27वां कांग्रेस अधिवेशन था जो 1911 में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। इसके अध्यक्ष पूछ लेता है तो पंडित विशन नारायण नारायण धर। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? तो हल्दी घाटी का युद्ध जो हुआ था ये सत्रह सौ सॉरी पंद्रह सौ छिहत्तर में हुआ था, यानी डी ऑप्शन हमारा सही है। किस किस के बीच में हुआ था गाइज ये? तो ये हुआ था अकबर और महाराणा प्रताप, ठीक है, महाराणा प्रताप। तो इसमें महाराणा प्रताप जो है हार गए थे गाइज। अगला क्वेश्चन है, मरकेली स्केल का संबंध है। Very very most important question guys. तो मरकेली स्केल का जो संबंध है ये है भूकंप से। किससे है? भूकंप से। अब देखिए भूकंप के बारे में जो ये फैक्ट है आपको समझ में आएगा। जिन संवेदनशील क्षेत्रों में, ठीक है, जिन संवेदन जो संवेदनशील क्षेत्र होते हैं उनमें भूकंपीय तरंगों की तीव्रता मापी जाती है। जो संवेदनशील यंत्र तरंगें होती हैं उनको भूकंपीय तरंग जो होती हैं संवेदनशील, ठीक है, जहाँ पर भूकंप जाते आते हैं तो वहाँ पर इन भूकंपों को भूकंप लेखी या सिस्मोग्राफ, ठीक है, या सिस्मोग्राफ, इससे जो है नापा जाता है। तो सिस्मोग्राफ के जो है तीन स्केल हैं। सिस्मोग्राफ के कितने स्केल हैं गाइस? तीन स्केल हैं, और तीनों स्केल आपको याद होने चाहिए क्योंकि ये पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा संबंध, मतलब कौन सा स्केल नहीं है, तो आपको तीनों याद होने चाहिए। एक तो है देखिए रोसी फेरल स्केल, पूछ लेगा कि इसमें सिस्मोग्राफ से संबंधित कौन, कौन सा स्केल नहीं है। अगर तीनों आपको याद होंगे तो आप लगा लोगे। दूसरा है मरकेली, मरकेली स्केल भी सिस्मोग्राफ से संबंधित है। उसके बाद आता है रिएक्टर, रिक्टर, रिक्टर स्केल, ये तो आपको पता ही है, ये तो इस नॉर्मल है, ये तो सभी को याद होगा कि भूकंप, भूकंप किस स्केल पर मापा जाता है, रिक्टर स्केल पर। तो मरकेली और रॉस फेरल ये आपको याद रखने हैं बस गाइज। तो ये थे आज के 20 महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम में आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं, Uksssc की टेस्ट सीरीज जो चल रही है और इससे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Study With Devbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.